हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल Be English Tanker में। गाइस, आज जो स्टोरी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही अच्छी है। Path to happy life. Path होता है मार्ग, हैप्पी लाइफ मीन्स सुखी जीवन, टू मीन्स का, सुखी जीवन का मार्ग। ठीक है, एक एक वर्ड की हम करेंगे translation word to word Hindi में यहाँ पर लिखती जाऊंगी और जो भी ग्रामेटिकली स्ट्रक्चर होगा उसको भी हम साथ ही साथ समझते जाएंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, जो लोग चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि ऐसी ही यूजफुल वीडियो एवरीडे आप तक पहुंचती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। A king was always under stress. एक राजा, वॉज मीन्स था, थे, थी का सेंस आएगा, ऑलवेज मीन्स हमेशा, अंडर स्ट्रेस मीन्स तनाव में रहता था। ठीक है ना। A king was always under stress, एक राजा हमेशा तनाव में रहता था। अंडर स्ट्रेस मीन्स तनाव में रहना, ठीक है ना। One day a thinker came to meet him. एक दिन, एक दिन एक विचारक, ठीक है, विचारक कौन होते हैं जो कि बहुत ही विचार विमर्श करके, मतलब बहुत ही सोचते हैं और तब आंसर करते हैं। ठीक है, विचारक केम सेकेंड फॉर्म है कम की, तो यहां से पता चलता है कि वाक्य कौन सा है, पास्ट में है। आया, टू मीट मिलने, मिलने के लिए, हिम मीन्स उसे। ठीक है, एक राजा बहुत तनाव में रहता था और एक दिन एक विचारक उसे मिलने आया। When he asked the king, जब उसने पूछा राजा से, अबाउट मीन्स के बारे में, his problem उसकी समस्या के बारे में पूछा, तो उसने कहा, he said I want to become a successful king. उसने क्या कहा, जब विचारक ने, when he asked, ठीक है, the king, जब उसने राजा से पूछा किसके बारे में, उसकी समस्या के बारे में, क्योंकि वो हमेशा तनाव में रहता था, तो उसने कहा कि I want to become a successful. देखिए आई के साथ क्या लगा है, फर्स्ट फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म लगी है सब्जेक्ट के साथ। यहां से पता चलता है कि प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंस है और ता है ते है का सेंस आएगा। I want की means I want to become, मैं, टू बिकम मीन्स बनना चाहता हूं, ठीक है, मैं बनना चाहता हूं एक सक्सेसफुल मीन्स सफल राजा, whom everyone of the people likes, जिसे प्रत्येक व्यक्ति ठीक है, of the of the every person of the people likes, ठीक है ना, प्रत्येक व्यक्ति और जो लोग हैं वो उसको पसंद करें, ठीक है ना। Till now I have read about many successful kings. Till now अब तक, now means अब, अब तक। अब यहां से देखिए, I have read, read की थर्ड फॉर्म है ये, read, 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 read. Have के साथ थर्ड फॉर्म लगी है, प्रेजेंट परफेक्ट, चुका है, चुकी है, चुके हैं, आ है, ई है, ए है, इसका सेंस आता है वाक्य के अंत में। I have read कि मैं पढ़ चुका हूं, ठीक है, अबाउट के बारे में, मेनी सक्सेसफुल मीन्स बहुत, सफल राजाओं के बारे में मैं पढ़ चुका हूं, और फॉलोड their policy, और मैंने क्या किया, अनुसरण किया, पीछा किया उनकी जो नीतियां हैं उनका, ठीक है, जो उनकी पॉलिसीज हैं उसका पीछा किया, अनुसरण किया, पालन किया, पालन किया कह सकते हैं। But did not get the same success, लेकिन अब ये क्या है, did not के साथ फर्स्ट फॉर्म लगी है, तो ये पास्ट इनडेफिनेट का क्या है, ये नेगेटिव है। ये क्या है, पास्ट इनडेफिनेट है, फॉलोड सेकंड फॉर्म लगी है, है ना, और ये क्या है, did not get, लेकिन मुझे सेम सक्सेस, वही सफलता नहीं मिली, ठीक है। मैंने वो क्या कहना चाहता है कि मैं बहुत सारे सफल राजाओं के बारे में पढ़ चुका हूं, present perfect, and followed their policies, उनकी पॉलिसी को मैंने पालन किया, लेकिन नहीं मिली मुझे वही सफलता, मुझे नहीं मिली। पास्ट इंडेफिनेट का नेगेटिव है। Despite my best effort, despite means के बावजूद, मेरे सबसे अच्छे एफर्ट होता है मीन्स क्या करना, एफर्ट करना, प्रयास, सबसे अच्छे प्रयास के बावजूद भी I am not able to become a good king, कि मैं नहीं बन पाया, ठीक है, बनना, बिकम, एक अच्छा राजा नहीं बन पाया। I am not able to become, ठीक है, एबल टू मीन्स किसी भी काम को करने में सक्षम होना, तो मैं अच्छा राजा बनने के सक्षम नहीं हुआ, ठीक है ना। After listening to the king, सुनने के बाद, राजा को सुनने के बाद, राजा को सुनने के बाद द थिंकर सेड, जो विचारक था उसने कहा, when ever a person, जब भी एक व्यक्ति, डज मीन्स करता है, डू के साथ क्या लगा है, ई एस, ठीक है ना, करता है का सेंस आएगा क्योंकि प्रेजेंट इनडेफिनेट का सेंस दे रहा है। जब भी वर्ब की फॉर्म के साथ आपको एस या ई एस दिखे तो वो क्या होता है, प्रेजेंट इंडेफिनेट, और उसका जो पहचान होती है ता है, ते है, ती है के सेंस में होता है वाक्य में। Whenever a person does something, जब भी कोई इंसान कुछ, कॉन्ट्रेरी मीन्स विपरीत, टू his nature, अपनी नेचर प्रवृत्ति, ठीक है, अपनी नेचर के विपरीत जब भी कोई इंसान कुछ करता है, दिस इज व्हाट हैपन्स, तो यही होता है, ठीक है। हैपन्स मीन्स यही, दिस इज व्हाट मीन्स यही, इसका दिस इज व्हाट मीन्स यही, हैपन्स मीन्स होता है, ठीक है ना। भी जब कोई इंसान अपनी नेचर के विर-, अ-, अलग जाकर कोई काम करता है तो ये ऐसे ही होता है। किसने कहा? विचारक ने कहा। अब देखते हैं क्यों कहा। द किंग एक्सप्रेस सरप्राइज, जो राजा था उसने व्यक्त किया, व्यक्त किया मीन्स, ठीक है, अपनी भावनाओं को व्यक्त किया। किसमें? सरप्राइज मीन्स वो हैरान हो गया, हैरान होकर उसने अपनी भावनाओं को व्यक्त किया और कहा, what did I do against my nature, कि मैंने क्या किया है। व्हाट डिड आई, ये क्या है, डब्ल्यू एच फैमिली है, पास्ट इंडेफिनिट की इंटेरोगेटिव, ठीक है ना। व्हाट डिड आई डू, कि मैंने क्या, मैंने क्या किया है, अगेंस्ट के विरुद्ध, किसके विरुद्ध, मेरी नेचर के विरुद्ध मैंने क्या किया है। वो सरप्राइज हो गया ये सुनकर। The thinker said you have not been given the right. अब इसको ध्यान से देखिए, ठीक है ना। विचारक ने कहा, विचारक ने कहा you have not been given. अब देखिए हैव और बीन उसके साथ क्या दिया गया है, थर्ड फॉर्म, ठीक है ना। तो ये क्या है, ये है प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव है। इसमें क्या सेंस आएगा, दिया गया है का, इसी तरह से, क्योंकि गिवन मीन्स देना है, ठीक है, गिवन मीन्स देना, दिया गया है या फिर दिया जाता है का सेंस आएगा। अभी इसको पढ़ते हैं। यू हैव नॉट, ये नेगेटिव है, मीन्स तुम्हें नहीं दिया गया है, तुम्हें नहीं, गिवन मीन्स देना, जो भी वर्ब की फॉर्म है उसका जो हिंदी में उत्तर होगा उसके साथ हम गया है का सेंस देंगे। नहीं दिया गया है हक, राइट, ठीक है, किसके द्वारा, नेचर के द्वारा तुम्हें ये हक नहीं दिया गया है। टू रूल, राज करने का, ओवर मीन्स ऊपर, दूसरे लोगों पर। ठीक है, वो विचारक क्या कहना चाहता है कि नेचर के द्वारा तुम्हें हक नहीं दिया गया है दूसरे लोगों पर राज करने का। आ रहा है समझ में? ये क्या है? प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव है। You will find happiness, तुम, तुम्हें, फाइंड मीन्स मिलेगी, ये क्या है? फ्यूचर इनडेफिनिट, will के साथ फर्स्ट फॉर्म लगी है। फाइंड मीन्स मिलना, ढूंढना, पाना। तुम्हें मिलेगी खुशी ओनली, सिर्फ तब, व्हेन यू लिव एंड तुम जीते हो एक साधारण जीवन, लाइक मीन्स तरह, दूसरे लोगों की तरह। अभी मैं समझा देती हूँ आपको। यू विल फाइंड हैप्पीनेस, तुम्हें खुशी मिलेगी सिर्फ तब जब तुम एक दूसरे लोगों की तरह साधारण जीवन को जीते हो। यू लिव, प्रेजेंट इंडेफिनिट, ता है ते है का सेंस आएगा, तुम जीते हो का सेंस आएगा, ठीक है ना। The life of a lion, जो जीवन है किसका? शेर का, ठीक है। लिविंग इन द फॉरेस्ट, रहते हुए किसमें? जंगल में। जंगल में रहते हुए शेर का जो जीवन है ये क्या है? प्रेजेंट पार्टिसिपल है, मीन्स कोई काम करते हुए, किसके? नाउन के बारे, नाउन की विशेषता बता रहा है, ठीक है ना। इज ऑलवेज है हमेशा, इन डेंजर खतरे में, क्योंकि बिकॉज ऑफ इट्स, किसके कारण? उसकी जो स्किन है, जो उसकी खाल है, क्योंकि इट्स वेरी वैल्यूएबल, वह है बहुत कीमती, ठीक है, वो बहुत कीमती है। मुझे पता है कि मेरी हिंदी में बहुत सारी गलतियां होंगी, उसके लिए आई एम वेरी सॉरी, लेकिन जो मैं बोल रही हूँ उसको समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। The life of a lion, जो जीवन, लायन का जो, जो शेर का जो जीवन है वो जंगल में रहते हुए हमेशा खतरे में है, क्योंकि क्या कारण है? बिकॉज ऑफ इट्स, उसकी बिकॉज यहाँ पर ये नहीं आएगा, बिकॉज ऑफ मीन्स के कारण, ठीक है, किसके कारण? उसकी खाल के कारण, क्योंकि वह बहुत क्या होती है? कीमती होती है। क्लियर है? That's why he goes out hunting at night, इसीलिए, यही कारण है या फिर इसीलिए वह गोज मीन्स जाता है, गो के साथ ई एस लगा है, ठीक है ना। ही क्या है? थर्ड पर्सन सिंगुलर है, उसके साथ फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस लगा। ही गोज, वह जाता है बाहर शिकार करने रात में, ठीक है, रात के समय वो शिकार करने, इसीलिए वो रात के समय बाहर शिकार करने जाता है। सो दैट ताकि नो वन, कि कोई भी नहीं, मारता है उसे, किल्स हिम, कि कोई भी उसे नहीं मारता है। आगे देखते हैं। Because of his beautiful skin, because means because of के कारण उसकी जो बहुत सुंदर खाल होती है, स्किन होती है, उसके कारण उसे कोई भी नहीं मारता है, ठीक है ना। The lion does not shed his skin maybe, जो शेर है वो डज not shed, ये क्या है, प्रेजेंट इनडेफिनेट का नेगेटिव है, ठीक है ना। Lion does not, third person singular है इसलिए डज not का यूज हुआ है। डज not shed means नहीं उतारता है, उतारता है अपनी खाल को, शायद, शायद वो अपनी खाल को नहीं उतारता है। But for your success you can stop considering yourself the king. But for yourself, but लेकिन तुम्हारी सफलता के लिए you can, तुम सकते हो, ठीक है। Can means जहां भी कैन दिखे वहां सकता है, सकते हैं का सेंस आएगा। You can stop, तुम रोक सकते हो, कंसीडरिंग योर सेल्फ, अपने आप को मान, मानकर, मानकर अपने आप को राजा, ठीक है, अपने आप को राजा ना मानकर तुम अपनी सफलता को सफल बन सकते हो। For you, for your success you can stop considering yourself, कि अपने आप को तुम राजा मत समझो, ठीक है, अपने आप को अपनी सक्सेस के लिए तुम अपने आप को राजा ही मत समझो, ये कहना चाहता है वो। Stop considering yourself the king as long as you consider yourself a king, ठीक है, कि जितना, एज लॉन्ग एज जितना तुम, ठीक है, समझते हो, यू के साथ फर्स्ट फॉर्म है कंसीडर, समझते हो अपने आप को, योर सेल्फ अपने आप को राजा, you will only suffer, उतना तुम क्या करोगे, सिर्फ दुख पाओगे, ठीक है ना। वो कह रहा है कि as long as you consider yourself a king, अगर तुम अपने आप को जितना राजा मानोगे उतना ही तुम दुख पाओगे, you will suffer, ठीक है ना, future indefinite. The king understood, राजा समझ गया। अंडरस्टैंड की सेकेंड फॉर्म क्या है, अंडरस्टूड। The thinkers, विचारक के शब्दों को, वो क्या बोलना चाहता है। और फ्रॉम that day, और उस दिन से, उस दिन से ही बिकेम हैप्पी, वह हो गया, क्या हो गया? खुश हो गया। ठीक है ना, समझिए अच्छे से। उसने वो क्या कहना चाहता है कि तुम अपने आप को राजा ही मत समझो, ठीक है ना, एक ऑर्डिनरी लाइफ जियो तुम। जब से, और फिर वो समझ गया, जो राजा था वो समझ गया, अंडरस्टूड द थिंकर्स वर्ड्स के शब्दों को, और उस दिन से वो खुश रहने लगा। इनफैक्ट वास्तव में एक्सपेक्टेशन, जो उम्मीद होती है, द कॉज, कारण होता है किसका? दुखी, उदासी का। बात भी सही है, जब हम किसी से उम्मीद करते हैं, अगर वो टूटती है तो हमें कितना दुख लगता है, तो इससे अच्छा हम किसी से उम्मीद रखें ही ना। क्या कहना चाहता है कि वास्तव में जो उम्मीद है वही कारण होता है दुखी का, उदासी का। देयरफॉर, इसीलिए do not have expectation from anyone, ठीक है, डू नॉट हैव, मत रखो, ठीक है, एक्सपेक्टेशन उम्मीद, फ्रॉम किसी से, किसी से, और जियो एक साधारण जीवन, वाइल डूइंग योर वर्क, ठीक है, काम करते हुए, अपना काम करते हुए, ठीक है ना। Therefore do not have, have का नेगेटिव है डू नॉट हैव, किसी से उम्मीद ना हो, ठीक है ना, यहाँ पर ना हो, होना को हैव लिखते हैं, हैव का नेगेटिव है डू नॉट हैव, देयरफॉर किसी से उम्मीद ना हो, ठीक है, और एक साधारण जीवन जिए अपना काम करते हुए, while doing your work. Then the experience of, फिर जो अनुभव है किसका? शुद्ध खुशी का, मतलब प्योर खुशी जिसको कहते हैं, ठीक है, बिकम्स इजी, हो जाता है आसान। क्या कहना चाहता है कि जो एक्सपीरियंस है, जो अनुभव है, एक प्योर हैप्पीनेस, एक बिल्कुल शुद्ध जो खुशी होती है पूरी तरह से, बिकम्स इजी, आसान हो जाती है, उसका अनुभव लेना आसान हो जाता है। तो आई होप ये स्टोरी अच्छी लगी गाइस आपको और बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर अच्छा लगा तो इसको शेयर करें जितना हो सकता है उन लोगों तक जो लोग इंग्लिश को अच्छे से सीखना चाहते हैं, ठीक है। God bless you.